हो राजधानी राजधानी।
आज बरोज़ इतवार तकरीबन पाँच साढ़े पाँच बजे के करीब में मनमाड़ के रोड के ऊपर जो एक देहात है, जलगांव चुंडी जिसको कहा जाता है, उससे पहले मालेगांव शहर का एक बहुत ही होनहार लड़का जो फायर स्टेशन के ऊपर अपनी ड्यूटी अंजाम दिया करता था, वो मानधन के ऊपर वहाँ पे काम पे था। शेख जमील शेख रियाज नाम था उस बंदे का, इकतीस साल उसकी उम्र थी। मनमाड़ अपने भाई के वहाँ शादी में, वो उसकी बच्ची की शादी में गया हुआ था। तकरीबन वो साढ़े चार बजे उधर से लौटा। लौटने के लौटते ही हुए रास्ते में उसका एक रोड हादसे में इंतकाल हो गया और इतनी बुरी तरीके से उसके ऊपर एक्सीडेंट हुआ कि गाड़ी उसके चेहरे के ऊपर से चली गई। हम आप लोगों को उसका चेहरे का जो वो है बयान भी नहीं कर सकते। ये शेख जमील जो है हमारे दोस्त का भाई था, जो हनीफ भाई है उनका भाई था। तकरीबन साढ़े पाँच बजे या छः बजे के करीब में हनीफ भाई का मुझे फ़ोन आया कि शफीक भाई ऐसा ऐसा मामला हो गया है और उसका जगह पे ही इंतकाल हो गया। वहाँ पर गुज्जर दादा एक पुलिस वाले थे जो तालुका पुलिस स्टेशन के थे, उन्होंने एंबुलेंस वगैरह को कॉल किया। एंबुलेंस वाले ने मुझे भी बताया, हनीफ भाई का फ़ोन आया, प्लस एंबुलेंस वाले ने मुझे बताया। तो उनसे हमने बोला कि यार आप लोग सिविल हॉस्पिटल लेके आओ। ये हम लोगों के लिए बहुत ही दुख की खबर है कि बहुत ही अच्छा बच्चा जो अपने घर का कमाने वाला था उसके, और ये तीन बच्चों का बाप था, शादीशुदा था। फायर स्टेशन में ये मानधन के ऊपर ड्राइविंग वगैरह करता था, पवार साहब वगैरह, हमारे शकील तहराक और उस वार्ड के मेंबर साहब यहाँ पर मौजूद है। मैं आ, मतलब आज इस तरीके से हमारे लिए दुख की बात है कि मैं वो बात बयान भी नहीं कर सकता आप लोगों के सामने। हमारे साथ वो रेगुलर रहा करता था और टू व्हीलर पे आ रहा था, इसीलिए हम लोग मालेगांव शहर वालों को बार बार मना करते हैं कि भाई आप लोग टू व्हीलर पे अपने सफ़र को ना करें। अगर आप मालेगांव से बाहर निकल रहे हो, गांव की हद तक टू व्हीलर ठीक है, लेकिन अगर गांव के बाहर जा रहे हो तो टू व्हीलर का इस्तेमाल मत करो। इकतीस साल इसकी उम्र थी, ज़्यादा उम्र का भी ये लड़का नहीं था। हम लोग आप लोगों के सामने ये कैमरे पे पीएम रूम के पास हम लोगों को आकर बार बार यही मैसेज हम लोग आप लोगों के पास देने आते हैं कि कहीं ना कहीं आप लोग हमारी बात सुनकर कोई रुक जाए, उसके जान बच जाए, उसके घर वालों की जो ऊपर मुसीबत आफत आती है कुछ तो वो टल जाए। इसीलिए हम लोग आप लोगों के सामने ये सब मैसेज देते हैं आके। हम लोग मालेगांव वालों से ये गुजारिश करते हैं कि भाइयों, मालेगांव शहर में आसपास में बहुत ही ज़्यादा हादसात हो रहे हैं, आप लोग बचे, एक्सीडेंट से बचे और अपने घर वालों, आप भी सेफ में रहे, अपने घर वालों की भी आप केयर करें, आप आपके घर वालों की भी आप खैर खैरी करें। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।
Malegaon Mustafa Bhangar Bazaar diamond carpet wholesale rate में यहाँ पर कारपेट लिया जाता है। हमारा पता याद रखें, मालेगांव मुस्तफ़ा भंगार बाजार डायमंड कारपेट।